Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे लाभ हानि के प्रश्न। बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है दोस्तों, सभी प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं। मैं इस प्रश्न की बात करूं, RRB 10/1/2019 में पूछा गया था सेकंड शिफ्ट में। तो जितने भी प्रश्न कराऊंगा सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं और सबको आसान तरीके से सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, जैक एक पोशाक को 1440 रुपए में बेचता है और 20% लाभ कमाता है, पोशाक का क्रय मूल्य कितना है? देखिए, जो भी पोशाक का क्रय मूल्य होगा अपने आप में 100% होगा, इस बात को आप जानते हैं। कोई भी चीज होती है उसका मूल्य 100% होता है। अब यहां पर उसने क्या किया, 1440 रुपए में उस पोशाक को बेच दिया तो 20% का लाभ हुआ, ठीक है, 20% का लाभ। भाई देखिए, 100 की चीज को 20% लाभ पर बेचेंगे तो इसका मतलब कितने में बेचेंगे, 120% में बेचेंगे। भाई वस्तु का क्रय मूल्य 100% होता है, उस पर हमने क्या किया, 20% के लाभ पर बेचा, तो 100 की चीज को 20 के लाभ पर बेचेंगे, मतलब 120% में बेचेंगे। और रुपए में कितने बेच रहे हैं, 1440 में बेच रहे हैं, 1440 में, तो 120% का मान कितना हो जाएगा, 1440 के बराबर। तो 120% का मान 1440, तो 1% का मान कितना हो जाएगा, 1440 बट्टे कितना, 120। ये 1% का मान हो गया, ठीक है। अब 100% का मान निकालना है, क्योंकि क्रय मूल्य का मान कितना होता है, 100%, तो 100% का मान निकालना है तो 100 से गुना कर देंगे, बस प्रश्न का आंसर आ गया। 0 से 0 कट जाएगा, 12 से 144 12 बार में कट जाएगा, और 12 का गुना 100 से करेंगे, आंसर 1200 हो जाएगा। बात खत्म हो गई। 1200 आपके प्रश्न का सही आंसर आ गया, सी ऑप्शन। पहले बोला था सभी प्रश्नों को आसान तरीके से सीखेंगे। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक तेरह प्रतिशत हानि और पंद्रह प्रतिशत लाभ के बीच अंतर तिरसठ रुपए था, तो वस्तु का क्रय मूल्य है। RRB 16/11/2018 का प्रश्न। भाई क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब 100% का मान पूछ रहा भाई, क्रय मूल्य का मान कितना होता है, अपने आप में 100% होता है, 100% का मान बताना है। कभी भी इस तरीके का प्रश्न आ जाए, तेरह प्रतिशत हानि और पंद्रह प्रतिशत लाभ के बीच अंतर तिरसठ रुपए। कभी कभी क्या पूछेगा कि तेरह परसेंट हानि की अपेक्षा पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा जाता है ऐसे, या फिर दे देगा तेरह परसेंट हानि और पंद्रह परसेंट लाभ के बीच अंतर तिरसठ रुपए है। एक जगह हानि हो एक जगह लाभ हो तो दोनों को जोड़ करके जो मूल्य दे रखा है उसमें डिवाइड दे देंगे, ठीक है। तो मूल्य आपके पास कितना है, तिरसठ। एक जगह हानि हो एक जगह लाभ हो, दोनों को जोड़ लो, कितना हो जाएगा भाई, पंद्रह और तेरह कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। और प्रतिशत के सौ सौ परसेंट का मान निकालने के लिए, क्रय मूल्य के निकालने के लिए, मतलब सौ परसेंट का मान निकालना सौ से गुना हो जाएगा। याद रखना, एक जगह हानि हो एक जगह लाभ हो तो दोनों को जोड़ करके मूल्य में डिवाइड दे देते हैं, और 100% का मान निकालना है तो 100 से गुना, क्योंकि क्रय मूल्य का मान 100% होता भाई। ठीक है, कटा लो, 7 से ये भी कटेगा, 7 से ये भी, 7 में का तिरसठ, सात चौके अट्ठाईस, 4 से कटेगा 100 25 बार में, और 25 का गुना 9 से कर दो, 225 आपका आंसर आ गया। 225 क्या आ गया आपका आंसर आ गया, पहला ऑप्शन। समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 18% हानि और 17% लाभ के बीच अंतर तिरसठ रुपए है तो वस्तु का क्रय मूल्य। दोस्तों 2018 में पूछा गया था यह प्रश्न भी, 5/12/2018। अब देखिए मैंने क्या बताया, एक जगह हानि हो एक जगह लाभ हो तो दोनों को जोड़ करके मूल्य में डिवाइड दे देते हैं। मूल्य तिरसठ है, दोनों को जोड़ो भाई, 18 और 37 को जोड़ेंगे 35 हो जाएगा। ठीक है, हमें निकालना है क्रय मूल्य, 100% का मान निकालना है, 100 से गुना कर दीजिए। ठीक है, 7 से ये भी कटेगा 9 बार में, 7 से ये भी कटेगा 7 पंजे 35, 5 बार में। अब 5 से कटा दो 100 को 20 बार में और 9 का गुना कर दो 20 से, 180 हो जाएगा। आपका आंसर कितना आ गया भाई, 180 आ गया। बी ऑप्शन बिल्कुल सही। जल्दी जल्दी प्रश्न सॉल्व हो रहे हैं आसानी से, कोई ऐसा नहीं है कि समझ में नहीं आ रहा हो, सभी प्रश्न आसानी से सॉल्व होंगे, कोई भी कठिन प्रश्न होगा वो भी आसानी से सॉल्व होगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक मोबाइल जब 6% लाभ पर बेचा जाता है तो 6% हानि पर बेचने की तुलना में 870 रुपए अधिक मिलते हैं, मोबाइल का क्रय मूल्य क्या है? देखिए एक जगह लाभ है एक जगह हानि है, तो मैंने क्या बताया, एक जगह लाभ हो एक जगह हानि हो, दोनों को जोड़ करके मूल्य में डिवाइड दे दो। मूल्य कितना है 870, दोनों को जोड़ेंगे 6 और 6 कितना हो जाएगा भैया 12, और 100% का मान निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है ना, तो क्रय मूल्य का मान 100% होता है तो 100 से गुना कर देंगे, बस बात खत्म हो गई, प्रश्न का आंसर आपका आ गया। ठीक है, कटा लीजिए, मैं आपको देखिए कटाऊंगा, 4 से कटाऊंगा, 4 त्रिक का 12, ठीक है, और 4 से से कटाऊंगा ये कट जाएगा 4 से 25 बार में। ठीक है, 4 त्रिक का 12, 4 से 25 बार में कट गया। अब देखिए मैं 3 से से कटाऊं तो क्या कटेगा, 3 से से कटाऊंगा, 3 दूने का 6, 2 बचेगा 27, 3 निमे का 27 और एक ये 0, 290 बार में कट गया। ठीक है, अब 290 का गुना 25 से कर दो भाई। ठीक है, तो मैं काटूंगा 25 का गुना 0 से करूंगा 0 ही रहेगा, 25 का गुना 9 से करूंगा 225 हो जाएगा, 225 का 5 कैरी का 22। ठीक है, 25 का गुना 2 से करूंगा 50 और कैरी का 22 कितना हो जाएगा 72, 50 में 22 जोड़ूंगा 72, तो 72 50 आपके प्रश्न का क्या हो गया दोस्तों, बिल्कुल सही जवाब 72 50, डी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आसानी से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, एक कुर्सी के विक्रय मूल्य पर 10% और 14% की छूट देने पर 27 का अंतर आता है तो कुर्सी का क्रय मूल्य क्या है? ये 2018 में पूछा गया था, ठीक है, RRB में। अब देखिए मैं आपको बता दूं, यहां पर दो छूट हैं, एक 10% की और एक 14% की। अगर ऐसा होता कि एक जगह लाभ हो और एक जगह हानि हो तो दोनों को जोड़ लेते हैं, लेकिन यहां पर तो दोनों जगह हानि है, दोनों जगह छूट दे रहा है, मतलब दोनों जगह हानि कर रहा है। ऐसा प्रश्न हो कि दोनों जगह हानि हो या दोनों जगह लाभ हो तो वहां पर क्या कर लेते हैं, दोनों का अंतर। अगर एक जगह लाभ होगा एक जगह हानि होगा तो उन्हें जोड़ते हैं। अगर सेम वैल्यू दे रखी हुई हानि हानि तो घटा लेंगे, लाभ लाभ तो भी घटा लेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, दोनों का यहां पर अंतर कर लेंगे क्योंकि दोनों जगह हानि है। तो 14 का और 10 का अंतर कितना आ जाएगा, 4। मूल्य में क्या कर देते हैं, डिवाइड दे देते हैं, ठीक है। जो मूल्य होता है उसमें क्या कर देते हैं, अगर एक जगह लाभ होता है एक जगह हानि तो जोड़ करके डिवाइड करते, दोनों जगह हानि है तो अंतर करके डिवाइड करेंगे, ठीक है, अंतर करके। और हमें क्या करना है भाई, क्रय मूल्य निकालना है, 100% का मान तो 100 से गुना कर दो, ठीक है। 4 से कटा दूंगा 100 को तो ये कटेगा 25 बार में, और 27 25 25 का गुना होता है भाई 675, 675 आपका सही जवाब, ठीक है, 675 सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक वस्तु 12% हानि पर बेची गई, यदि इसे उनचास रुपए अधिक मूल्य पर बेचा जाता है तो 2% लाभ प्राप्त होता है, वस्तु का क्रय मूल्य है। बहुत देखिए ध्यान से देखना, 12% हानि 2% का लाभ, एक जगह हानि है एक जगह लाभ है तो दोनों को जोड़ लेंगे और जोड़ के क्या कर लेंगे, मूल्य में डिवाइड। मूल्य आपका कितना है, उनचास, 12 और 2 को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा भैया 14, और क्या निकालना है, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब 100% का मान निकालना है, 100 से गुना। 7 से ये भी कटेगा 7 बार में और 7 से ये कटेगा 2 बार में, ठीक है। और 2 से 100 कटेगा 50 बार में, 7 का गुना 50 से कर दो, 7 पच्चीस पैंतीस और एक जीरो मतलब 350। ये आपका क्या आ गया, सही आंसर आ गया। 16/11/2018 में पूछा गया प्रश्न 350, मतलब डी ऑप्शन बिल्कुल सही। क्लियर होगी बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु को बेचने पर 33% हानि और 7% लाभ का अंतर 220 है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? भैया एक जगह हानि है एक जगह लाभ है तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के मूल्य में डिवाइड कर देंगे। मूल्य आपका 220 है, 33 और 7 को जोड़ूंगा मैं 40 हो जाएगा, और 100% का मान निकालना है तो क्या करेंगे, 100 से गुना भाई, ठीक है, खत्म प्रश्न, सबकी समझ में आ गया। जीरो से गया जीरो, चार से गया सौ पच्चीस बार में, और पच्चीस का कर दो गुना बाईस से, तो पच्चीस का गुना मैं दो से करूंगा पचास, पचास का जीरो आ जाएगा, कैरी का पांच, पच्चीस का गुना करूं दो से पचास, पचास में जोड़ दूं कैरी का पांच तो पचपन, तो ये कितना हो गया भाई पांच सौ पचास आपका आंसर हो गया। डी ऑप्शन सही हो गया। क्लियर है, एक मिनट के अंदर ही आंसर आना चाहिए। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, इस पूर्ति ने सत्रह परसेंट के लाभ पर जूतों के जोड़ों को दो हजार दो सौ तेईस रुपए में बेचा था। जूतों के जोड़े का क्रय मूल्य कितना था? एक दस दो हजार अठारह में आया हुआ प्रश्न। कोई चीज को हमने सत्रह परसेंट लाभ पर बेची है तो हमारी कोई भी मूल्य की कीमत कितनी होती है भाई अपने आप में सौ परसेंट, और मैं सत्रह परसेंट के लाभ पर बेचूंगा तो सौ की चीज को सत्रह के लाभ पर बेचूंगा, इसका मतलब एक सौ सत्रह परसेंट में बेचूंगा। और यहां कितने बेच रहा है दो हजार दो सौ तेईस में, तो दो हजार दो सौ तेईस कितने के बराबर, एक सौ सत्रह परसेंट के बराबर। ठीक है, एक सौ सत्रह परसेंट की वैल्यू दो हजार दो सौ तेईस है, तो एक परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी दो हजार दो सौ तेईस बट्टे कितना एक सौ सत्रह। और हमें क्या निकालना, क्रय मूल्य सौ परसेंट का मान निकालना, तो भैया कर दो सौ से गुना, आंसर आ गया। ठीक है, कर दिया सौ से गुना तो आपका आंसर आ गया। अब एक सौ सत्रह से दो हजार दो सौ तेईस कितने बार में कटेगा भैया, दो हजार दो सौ तेईस आपका कटा देंगे। ठीक है, कितनी बार में कटा देंगे एक सौ सत्रह से दो हजार दो सौ तेईस को उन्नीस बार में कटा देंगे। ठीक है, उन्नीस बार में कटा देंगे। अब उन्नीस का गुना सौ से कर देंगे तो कितना हो जाएगा उन्नीस सौ। बात खत्म, प्रश्न का आंसर आपका आ गया उन्नीस सौ। डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। क्लियर सभी को। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार ने नई वस्तु की कीमत बारह सौ अंकित तय की। ठीक है, बारह सौ अंकित की थी। दस परसेंट छूट देने के बाद भी उसे क्रय मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। भाई ये प्रश्न थोड़ा अलग दे दिया इसने, बहुत ही अलग प्रश्न दे दिया, कोई बात नहीं। बारह सौ अस्सी रुपए वस्तु की कीमत को तय किया गया है, ठीक है, बारह सौ अस्सी, और दस परसेंट की छूट उस पर दी गई है। बारह सौ अस्सी अंकित किया गया ना, तो इसका मतलब ये सौ परसेंट का मान हो गया। दस की छूट दे दी तो सौ परसेंट की चीज पर दस परसेंट की छूट दे देंगे तो इसका मतलब उसे हम नब्बे परसेंट में बेचेंगे। ठीक है, परसेंट का मतलब क्या, बट्टे में सौ। अब आगे आ जाइए, अब कह रहा है कि छूट देने के बाद भी उसे क्रय मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ होता है। कितने का लाभ होता है भैया, बीस का। तो इसका मतलब सौ की चीज को हम कितने में बेचेंगे, एक सौ बीस में बेचेंगे। ठीक है, और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, सौ क्रय मूल्य निकालना है तो क्रय मूल्य के लिए क्या करेंगे, सौ से गुना, क्योंकि सौ परसेंट का मान निकालना है। क्लियर है, ये तो हो गया हमारा प्रश्न। अब हमें बीस परसेंट का लाभ निकालने के लिए क्रय मूल्य ज्ञात करना है। बारह सौ अस्सी की चीज को हम दस परसेंट की छूट पर दे रहे हैं तो इसका मतलब नब्बे में दे रहे हैं, परसेंट के लिए बट्टे में सौ, नब्बे परसेंट में दे रहे हैं बट्टे में सौ। अब हमें क्या करना है, एक सौ बीस में बेच रहे हैं तो एक सौ बीस गुने सौ, खत्म हो गया प्रश्न यहीं पर।
दो जीरो से सीधे सीधे मैं यहां पर ये दो जीरो कटा लूंगा और एक जीरो से मैं ये वाला एक जीरो भी कटा दूंगा। दो से कटेगा पांच बार में, दो से कटेगा छह बार में, तीन से कटेगा तीन बार में, तीन से कटेगा दो बार में, ठीक है। और दो से इसको मैं कटाऊंगा, दो छिक्के बारह, दो चौके आठ, चौसठ बार में, ठीक है। पांच त्रिक का पंद्रह, पंद्रह का गुना चार से करूं, पंद्रह चौके साठ का जीरो, कैरी का छह, पंद्रह छिक्के नब्बे और कैरी का छह छियानवे, नौ सौ साठ आ गया आपका आंसर, नौ सौ साठ, बी ऑप्शन बिल्कुल सही। क्लियर है? ये दो हजार सोलह में पूछा गया था। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार एक वस्तु पर तीन सौ बीस रुपए अंकित करता है, यदि दस परसेंट छूट के बाद भी उसको बीस परसेंट का लाभ होता है तो उस वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल वैसा ही है भैया। तीन सौ बीस रुपए अंकित की है उसने कोई वस्तु की कीमत, दस की छूट दे दी तो सौ की चीज को दस की छूट दे देगा, इसका मतलब नब्बे में बेचेगा, बट्टे में सौ। अब क्या करना है, बीस परसेंट का लाभ कमाना है, तो सौ की चीज को बीस परसेंट लाभ के कमाना मतलब एक सौ बीस में बेचेंगे और सौ से क्या कर देंगे गुना, ठीक है। जीरो से जीरो कटाएंगे, यहां पर भी जीरो से जीरो कटाएंगे और इस वाले जीरो से ये वाला जीरो कटा दो। दो से कटेगा पांच बार में, दो से कटेगा छह बार में, तीन से कटेगा दो बार में, तीन से कटेगा तीन बार में, ठीक है। और दो से कटेगा बत्तीस सोलह बार में। पंद्रह त्रिका कितना हो जाएगा पैंतालीस, पंद्रह त्रिका पांच त्रिका पंद्रह, पंद्रह का गुना सोलह से कर दो भाई, आंसर आ गया, कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। पंद्रह का गुना सोलह से करेंगे कितना हो जाएगा दो सौ चालीस, यही आपका आंसर हो गया। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। सभी के समझ में प्रश्न आसानी से आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन बक्से जिनमें दस पेंसिल वाले पच्चीस पैकेट हैं जो आठ हजार छह सौ पच्चीस रुपए में बेच दिए गए, लाभ पंद्रह परसेंट मिला, तो उनका क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए जो भी क्रय मूल्य होगा वो सौ परसेंट होगा अपने आप में, ये बात आप अच्छे से जानते हैं। उसको हमने बेचा तो लाभ कितना मिला पंद्रह परसेंट का, तो इसका मतलब सौ परसेंट की चीज को हमने पंद्रह परसेंट के लाभ में बेचा है, तो इसका मतलब एक सौ पंद्रह में बेचा है। भाई पंद्रह परसेंट लाभ का मतलब क्या है, हमने उसे पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा, तो सौ की चीज को पंद्रह परसेंट के लाभ पे बेचा मतलब एक सौ पंद्रह में बेचा। और रुपए में कितने में बेचा, आठ हजार छह सौ पच्चीस में बेचा, आठ हजार छह सौ पच्चीस में बेचा, तो एक सौ पंद्रह परसेंट की वैल्यू आठ हजार छह सौ पच्चीस हो गई। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक परसेंट की वैल्यू आठ हजार छह सौ पच्चीस बट्टे में कितना एक सौ पंद्रह, ये एक परसेंट की वैल्यू होगी। हमें क्रय मूल्य निकालना है तो क्रय मूल्य के लिए क्या कर देंगे, सौ से गुना, क्योंकि क्रय मूल्य का मान कितना होता है सौ परसेंट, कटा लेंगे बस आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए मैं यहां पर कटा दूं, पांच से कटा दूं इसको तो पांच से कटेगा तेईस बार में, पांच से इसको कटा दूंगा, पांच एकम पांच, पांच सत्ते पैंतीस, पांच दूने का दस, पांच पच्चे पच्चीस, सत्रह सौ पच्चीस बार में ये कटेगा।
अब 23 से काटूंगा मैं 1725 को तो 75 बार में ये पूरा पूरा कटेगा, और 75 का गुना 100 से कर दूंगा, ये हो जाएगा 7500। ये आपका सही जवाब, ठीक है, 7500 बिल्कुल सही जवाब हो गया, बी ऑप्शन बिल्कुल सही। सबकी समझ में आ गया प्रश्न। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जब बबलू जूतों के विक्रय मूल्य में कमी करके इसे 360 से 345 कर देता है तो उसे 4% ज्यादा हानि होती है, जूतों का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। भैया देखिए वो कह रहा है कि 360 से 345 कर दिया उसने, भाई 360 से 345 कर दिया तो कितने का हानि हो रहा है उसे? भाई 360 से 315 कर दिया तो कितने का हानि हो रहा है? 345 करने पर 15 का हानि हो रहा है। कितने का? 15 का। तो 345 कर देता है तो उसे 4% ज्यादा हानि होता है। भाई रुपए में कितने का हानि हो रहा है? 15 का, और प्रतिशत में कितने का हानि हो रहा है? 4% का। तो 4% की वैल्यू 15 के बराबर, 4% की वैल्यू 15 के बराबर, तो 1% की वैल्यू क्या? 15/4। क्रय मूल्य निकालना है 100% का मान तो 100 से गुना, तो 4 से 100 को कटाऊंगा 25 बार में, 15 25 का गुना कर दूंगा 375। 15 25 का गुना कितना होता है भाई? 375 होता है। बी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ गया होगा, किसी को कोई परेशानी बिल्कुल नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।